राम राम आप सभी को। आज हम बनाएंगे बादाम का पाउडर। इसे हम मिल्क मसाला पाउडर भी बोल सकते हैं। ये पाउडर सर्दियों के मौसम में अगर हम दूध में मिलाकर पिए तो ये बहुत ही टेस्टी भी लगता है और हमें ठंड से भी बचाता है, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। ये दूध दिखने में जितना अच्छा दिख रहा है, ये पीने में उतना ही स्वादिष्ट लगता है। इसे हम कम से कम चीज़ों में बनाएंगे और एकदम सरल तरीके से बना के तैयार करेंगे। इस पाउडर को हम बारीक पीस कर भी बनाएंगे, जिससे ये ज़्यादा टेस्टी भी लगता है और क्रीमी क्रीमी सा लगता है। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें एक कप जितना बादाम डाला है। यहाँ पर मैंने अमेरिकन बादाम लिया है। धीमी से मध्यम आंच पर इसे हमें हल्का सा रोस्ट करना है। जब ये हल्का सा रोस्ट हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप जितना पिस्ता और एक चौथाई कप जितना काजू। काजू आप टुकड़े वाले भी ले सकते हैं, जो सस्ते भी पड़ते हैं। इन्हें भी हम दो से तीन मिनट तक हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, जिससे इसके अंदर जो नमी है वो ख़त्म हो जाए और पीसने में आसानी हो। अगर हम बादाम को इस तरह से तोड़ कर देखें तो ये टूट जानी चाहिए इस तरह से। ड्राई फ्रूट्स अच्छे से सिक गए हैं, इनके अंदर की नमी भी ख़त्म हो गई है। इन्हें हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक ये ठंडे हो रहे हैं तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। यहाँ पर मैंने दस पिस्ता और दस बादाम लिए हैं, जिन्हें हम पतला लंबा कट कर लेंगे। जो हम पाउडर बनाएंगे उसमें मिक्स करेंगे और ऊपर गार्निश करने में भी काम आ जाएंगे। बादाम और पिस्ता को हमने लंबा और पतला कट करके तैयार कर लिया है। अब हम चीनी को पीस के तैयार करेंगे। सबसे पहले हम जार लेंगे और इसमें डेढ़ कप जितना चीनी डालेंगे। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप दो कप चीनी भी ले सकते हैं। यहाँ पर आठ से दस काली मिर्च ली है मैंने और चार से पाँच हरी इलायची। अगर आपको जायफल पसंद है तो आप वो भी डाल सकते हैं। आधे जायफल को तोड़कर डाल दें। थोड़ा सा केसर भी डाल देंगे और इसे हम पीस कर तैयार कर लेते हैं। बिल्कुल बारीक पीसना है इसे हमें। चीनी को हमने पीस लिया है और इसे हम थाली में निकाल लेंगे। अब हम ड्राई फ्रूट्स को पीस के तैयार कर लेते हैं। इन्हें हमें रुक रुक कर पीसना है, लगातार मिक्सी को नहीं चलाना है। आप पल्स मोड पर भी पीस सकते हैं और एक दो सेकंड मिक्सी को चलाए, फिर बंद कर दे, फिर ऐसे रुक रुक के पीसना है। फिर से हमें एक, एक दो सेकंड के लिए चलाना है और फिर से बंद करना है। लगातार चलाते हुए नहीं पीसना, नहीं तो ये सारा तेल छोड़ देगा और पाउडर जो है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। आप देख सकते हैं पाउडर को हमने पीस के तैयार कर लिया है।
ये पाउडर बिल्कुल बारीक पिसे, इसके लिए हम जो हमने ड्राई फ्रूट्स पीस के तैयार किए हैं वो हम चीनी में डाल देंगे। चीनी और इस पाउडर दोनों को हम मिक्स कर लेंगे। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद फिर से हमें एक बार इसे पीसना है, जिसे पाउडर बिल्कुल बारीक बन के तैयार हो। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच जितना हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से कलर भी अच्छा आता है और ये हमारे लिए बहुत ही लाभकारी होती हैं। इससे हमारी हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं और जो जॉइंट पेन होता है उसमें भी रिलीफ मिलता है। सर्दी के मौसम में खांसी जुकाम से भी बचाती है हमें। तो इस पाउडर में हमें हल्दी को ज़रूर मिलाना है। इस दूध में हमने हल्दी डाला है, लेकिन हल्दी का टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा। इसका कलर आएगा, इसके फ़ायदे मिलेंगे, लेकिन इसका जो टेस्ट होता है कड़वा सा, वो बिल्कुल भी नहीं आएगा। इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इस पाउडर को हम एक बार फिर से पीसेंगे। इसे भी हमें लगातार चलाते हुए नहीं पीसना है, रुक रुक कर ही पीसना है। ध्यान रखें मिक्सी गर्म ना हो। इसे भी हमने पीस के तैयार कर लिया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक पीस गया है ये। इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसके ऊपर जो हमने पिस्ता और बादाम कट करके रखे थे वो डाल देंगे। थोड़े से केसर के धागे भी डाल देंगे। बादाम का पाउडर बना के हमने तैयार कर लिया है। अब हम इससे दूध बना के तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम दूध को गर्म होने के लिए रखेंगे। यहाँ पर मैंने एक भगोली ली है जिसमें हम थोड़ा सा पहले पानी डालेंगे, जिससे दूध जो है वो तले में लगेगा नहीं। यहाँ पर मैंने आधा लीटर जितना दूध लिया है, इसे गर्म होने के लिए रखेंगे। दूध में उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद हम इसमें चार बड़े चम्मच जितना बादाम का पाउडर डाल देंगे। आप चाहे तो गर्म दूध में डायरेक्ट ये पाउडर मिक्स करके चला के पी सकते हैं और आप इस तरह से दूध को गर्म करके उबाल के भी पी सकते हैं। इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसे दो मिनट तक हम हल्का सा उबाल लेंगे। इस तरह से अगर हम दूध को पाउडर डाल के उबाल कर पीते हैं तो इसका टेस्ट जो है वो ज़्यादा अच्छा आता है। दूध को हमने दो मिनट तक उबाल लिया है, दूध पीने के लिए तैयार है। तो इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। आप एक बार इस पाउडर को ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।